मैंने पतंग उड़ा दी, इनसे नहीं उड़ाई गई पतंग। वो ऊपर है, बहुत ज्यादा ऊपर है।
कहाँ है पतंग? मेरे को दिखाई नहीं दे रही।
अरे यार वो है ना।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आपका स्वागत है Natural Puja vlog पर और आप सभी साथियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। साथियों, अभी मैं सुबह सबके लिए, अपने परिवार के लिए चाय बना रहा हूँ क्योंकि छुट्टी का दिन है। तो मैंने कहा आप आराम कीजिए, मैं बनाता हूँ चाय। समय हुआ है सुबह के छः बज रहे हैं, तो अब चाय बनाते हैं, ज़रा देखते हैं। और मैं अब इसको कपों में डालता हूँ और लेके चलता हूँ, ठीक है।
देखिए, नेचुरल पूजा चैनल पर मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो ज़रूर देखना। एक तो मैंने आपको बताया था मेथी दाने के बारे में कि प्रेगनेंसी है आपकी तो आप मेथी दाना किस तरीके से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हो, मेथी दाने के क्या क्या फ़ायदे हैं, मेथी दाना लेने का सही तरीका क्या है।
Gabbar Gabbar is back,
ये लो आ गए आपके गब्बर।
Gabbar is back. तो साथियों, मेरा नाम किसी ने गब्बर रखा है, <laughs> मुझे फिर भी खुशी हुई जैसे बिल्कुल। <laughs> तो
ए गब्बर लगते हैं ना वैसे, हाँ ये तो है, लगते तो आप गब्बर सीधे थे।
गब्बर यार,
मैं पहले बहुत सोचती थी कि आप लगते तो है, कैसे लगते हैं, मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन आप लोगों ने कमेंट्स किए थे तब मुझे समझ में आ गया कि हाँ।
गब्बर को मिल गई बसंती।
<laughs> मैं पसंद हूँ। चलो गब्बर का डायलॉग भी सुना दो एक।
अरे ओ सांबा, कितने आदमी थे?
पाँच।
सरकार दो,
वैसे कितने आदमी थे? पाँच तो थे, कितने? तीन थे क्या?
तीन, तीन थे, तो पता ही नहीं।
मैंने देखे, मैंने देखी नहीं, मैंने बहुत टाइम पहले देखी थी, मैं भूल गई, अब टाइम नहीं मिलता। ये तो बहुत देखते हैं।
वैसे मैं ऑलरेडी ऐसी बात नहीं है, मुझे एक दो लोगों ने पहले ही बोला है कि मैं गब्बर की तरह दिखता हूँ, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मैं बड़ा खुश हूँ इस बात पे भी, नो प्रॉब्लम दोस्तों।
और मुझे पता है थोड़ी थोड़े कैसे दिखते हैं, इनका जो चेहरा है मुझे दिखता है मनोज तिवारी जैसा थोड़ा थोड़ा। मैं इसे बहुत पहले बोला करती थी कि आपका मुझे ना थोड़ा सा फेस आपका मनोज तिवारी के जैसा लगता है। ये कहते हैं सच में? मैं कहा हाँ सच में। <laughs> फिर देखते थे कि लगता है क्या?
नहीं पहले नहीं नहीं, नहीं झूठ बोल रही है, पहले अक्षय कुमार जैसा लगता था। नहीं नहीं
मैंने नहीं बोला, लेकिन अक्षय कुमार मैंने नहीं बोला। आप इनको जिसने बोला होगा बोला होगा, मैंने नहीं बोला।
फिर सुनो, नहीं नहीं, फिर अजय देवगन जैसा लगता था, अब मनोज तिवारी जैसा आ गया, अब आप लोगों ने गब्बर बना दिया यार।
नहीं, मैंने अजय देख <laughs> अब अब इसके बाद फिर
उसका सारा टकला होगा तो अमरीश पुरी।
<laughs> ये तो चलता ही रहेगा नहीं। चलो कोई बात नहीं। आज तो गब्बर ने चाय पिलाई, काफ़ी अच्छी लगी गब्बर के हाथ की चाय। और गब्बर ऐसे पिलाया करो डेली चाय बना के।
तो डेली नहीं पिला सकता, एक दिन पिलाऊंगा बस, संडे की संडे। पीना तो पियो, नहीं तो मत पियो, जबरदस्ती नहीं है। हाँ
और मैं ऐसे बोल दूँ तो
बोल दो।
आप उसे कुछ किसी काम की बोलते हो कि ये कर देना, मैं बोल दूँ नहीं डेली नहीं कर सकती, आज करूँगी बस।
नहीं नहीं, अरे
तो ये भी तो तो डेली चाय बनाने में चाय बना देखो ऐसे ऐसे करके ना घर की लक्ष्मी कह कह के कह कह के हम लोगों को इतना ऊंचा करा हुआ है, सारे काम लेते हैं इसी तरीके से, थोड़ा सी बातों की मिठास डाल के हम लोगों को खुश कर देते हैं कि अरे तुम तो घर की लक्ष्मी हो, तुम तो ये हो वो हो, और बस फिर क्या सारे काम निकलवा लेते हैं धीरे धीरे करके।
लक्ष्मी है, घर की लक्ष्मी होती है यार, ये तो यार घर की लक्ष्मी होती है, ये तो कर सकती है ऐसा। नहीं नहीं भाई, हम तो विष्णु बन नहीं सकते।
बनना पड़ेगा लेकिन जो घर की बेटी होती है, घर की बहू होती है, घर की लक्ष्मियाँ ही होती है, ये तो सत्य बात है, है ना?
माँ नहीं होती, माँ नहीं होती।
है नहीं, माँ होती, माँ भी तो घर की बहू होती है ना, उसके बाद माँ का दर्जा हो जाता है, लेकिन औरत का रूप की बात कर रही हूँ मैं।
हाँ अच्छा, चाय पे आओ, चाय मैं नहीं बनाऊंगा, चाय तुम बनाओ। संडे को ही नहीं बनाऊंगा मैं, संडे नहीं, संडे को नहीं बनाऊंगा, आज संडे है, आज संडे है।
आज आज संडे है, दोनों दोनों आज संडे नहीं है, आज संडे नहीं है, आज
ए भगवान, कौन कौन सी दुनिया से भेजा है भगवान आपने बना के।
अरे आज संडे नहीं है, लेकिन
सैटरडे को भी संडे, पंद्रह अगस्त को छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी को पंद्रह अगस्त। हे भगवान।
आजकल ना मेरे साथ ऐसे होता है, मुझे पता ही नहीं चलता आज संडे है कि क्या है, लेकिन इनकी छुट्टी होती है तो मैं समझती हूँ कि
अच्छा अच्छा, नहीं आ, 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 आप सामने डेट पूछ लो आज, सब ठीक है, आज कौन सी डेट है?
मतलब पंद्रह अगस्त को मुझे ये नहीं पता डेट कौन सी है। ये देखो कितने ज़्यादा होशियार बन रहे हैं, मुझे ये नहीं मालूम डेट कौन सी, पंद्रह अगस्त है तो डेट कौन सी है, सोलह अगस्त तो हो रही सबकी डेट।
नहीं, आप हो, हो भी सकता है वो भी भूल जाओ, मैं बता रहा हूँ आप हो, ये भी हो सकता है ये भूल सकती है, इसका उसका कोई भरोसा नहीं।
नहीं हाँ भूल जाती हूँ पर।
आजकल इसे किसी आजकल इसे सिर्फ एक घर के काम जो हमारी देख रेख है, सच बताऊँ तो, और एक अपना यूट्यूब चैनल, बस। इसके अलावा इसको कोई दुन दुनिया से मतलब नहीं।
अच्छा इसके और क्या कराना चाहते हो आप दुनिया का, मतलब बताओ। चलिए दोस्तों अब चलते हैं ऊपर और आपको ले जाती हूँ अपनी छत पे। आज काफ़ी दिनों के बाद मैं ऊपर आई हूँ, काफ़ी टाइम के बाद। ये सारा हमने रेंट पे दे रखा है। फ्रेंड्स हमारी छत का नज़ारा,
मेरे को दिखाने जरा
आँख ही नहीं खुल रही, आँख ही नहीं खुल रही बिल्कुल भी, पता ही नहीं चल रहा।
सुबह
बैक साइड से दिखाती हूँ।
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
पे तो यार इतनी ज़्यादा धूप हो रही है, बहुत ज़्यादा धूप हो रही है छत पे, तो इसलिए मैं तो आराम से यहाँ जीने पे बैठी हुई हूँ। बच्चे भी काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है यहाँ पे छत पे। बच्चों ने सारी व्यवस्था की हुई है, आराम से एंजॉय कर रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक की सब, मतलब हर चीज़ की।
ये पेप्सी
और ये ये देखिए मेरे लिए भी लेके आ गए, सोचा कि चलो पूजा ऊपर आई है, थोड़ी सी पूजा के लिए भी दे देते हैं। लीजिए दोस्तों आप भी पीजिए, मैं भी पीती हूँ, अच्छा लग रहा है। काफ़ी दिनों के बाद आज मैं छत पे आई हूँ, नहीं तो मुझे टाइम ही नहीं मिलता छत पे आने के लिए। तो यार देखो इनकी तो पतंग ही नहीं उड़ रही, मैंने पकड़ रखा है, देखिए मैं हेल्प कर रही हूँ इनकी। अरे उठाओ यार जल्दी से, मैंने पकड़ रखा है। ये देखो थोड़ी सी उड़ी, थोड़ी सी थोड़ी सी थोड़ी, ये वापस आ गई। क्या हुआ बेटा? ये देखो ये देखो मेरे मेरे बेटे से कितनी पतंग काटी आज। और कब से है यहाँ पे छत पे ये, मतलब एक बजे का।
एक बजे का
और देखो आज तो सारा देखो, इसे बोलते हैं ना टैनिंग की प्रॉब्लम। ये देखो ये देखो ये देखो, हाँ दिखाई दे रहा है बेटा, ऊपर करो थोड़ा। ये देखो एक ही दिन में देखो क्या हाल हो गया इसका। अब हमारी पतंग उड़ी है जब से मेरा बेटा लग रहा है ट्राई करने में। नहीं बहुत सारी उड़ाई है लेकिन उन्होंने <laughs> और काफ़ी ज़्यादा रखी हुई है। कितनी पतंग लेके आए थे बेटा? कितनी पतंग लेके आए थे? सौ पतंग लेके आए थे। और सौ में से कितनी बची है? आठ है? नहीं दो नहीं है, ज़्यादा है वो। कम से कम इनकी बची हुई है कम से कम आठ पतंग अभी बची हुई है। और इसकी पतंग कहाँ गई? देखो वो देखो वो इसकी पतंग है ऊपर गई। और है नहीं ना, सही है वो कटने वाली, कटने वाली लग गया, ये लग गया, नहीं छूट गया।
लगे नहीं है।
तो ये देख मैंने पतंग उड़ा दी, इनसे नहीं उड़ाई गई पतंग। मेरी पतंग कितनी ऊपर गई, ये देखिए मेरी पतंग दिखाओ कितनी ऊपर है, ये देखो वो ऊपर है, बहुत ज्यादा ऊपर है।
कहाँ है
हैं?
कहाँ है पतंग? मेरे को दिखाई नहीं दे रही।
अरे यार वो है ना, हाँ ये देखो, ये देखा, इनसे नहीं उड़ाई गई, मैंने पतंग उड़ा दी।
अच्छा खींच मारो।
ओ नीचे गई लाला, नीचे गए। अब मेरे फोटो लेना है।
पकड़ो इसे, पकड़ो जल्दी।
अब मैंने इसको दे दी उड़ा के,
किसको?
अपने बेटे को दे दी उड़ा के मैंने।
पहले कब पहले कब उड़ाई है पतंगे?
है ओ मैंने अपने मैंने अपने टाइम पे बहुत उड़ाई पतंग भरतपुर में।
पहले कब उड़ाई है पतंगे? कहाँ उड़ाई बता?
और कहाँ
हाँ भरतपुर में, वहाँ कोई पूछता भी नहीं होगा।
क्या नहीं पूछता होगा मतलब,
हाँ वहाँ तो सकरात पे उड़ती है।
नहीं ऐसा कुछ नहीं, मैंने बहुत पतंगें उड़ाई है सच में। और देखो इस तरीके से मुझे ये भी आता है,
ये भी आता है। पीछे मत कर जी।
इसे नहीं गिरूंगी, ये ढीले ने भी आती है मुझे किस तरीके से पतंग उड़ाया जाता है।
ये देखो माँ बेटे लगे हुए हैं, एक उड़ा रहा है, एक एक उसको बांध उसको लपेटने लग रही है चरखड़ी को, मांझे को।
ये देखा, आज मुझे गर्व है अपने आप पे कि मैं पतंग उड़ा सकती हूँ। <laughs> सच में।
ले एक हाथ से पकड़ते उसको, ऐसे नहीं पकड़ते, ऐसे नहीं पकड़ते।
क्या ऐसे तो करते हैं। आज मुझे लगी एक मिनट,
हाँ
आज मुझे लग रहा है कि मेरा जीवन सफल हुआ।
आज का जीवन उड़ाने से जीवन सफल हो जाता है।
<laughs> और तो क्या भाई, ये मेरा सपना था कि मेरी पतंग कभी आसमान छुएगी, आज छुई सच में।
हद है।
मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है।
ले दोबारा ले, दोबारा उड़ा, दोबारा उड़ा, पेच लगा, पेच लगा, पेच लगा के दिखा, पेच लगा के दिखा।
क्या वो काट दी मैंने बहुत सारी पतंगें।
ऐसे नहीं पकड़ते। एक
तो अब मैं चलती हूँ नीचे, अब मुझे बनाना है खाना, डिनर की तैयारी कर रही है करनी है। और इन लोगों को लगी हुई है बहुत ज़्यादा भूख है।
चाबी लीजिए और खाने पे ध्यान दीजिए, खाने पे ध्यान, खाने पे ध्यान दीजिए, खाना बनाइए।
आधी तैयारी करके आई हूँ, आधी तैयारी करनी है बस मुझे। और आज मैंने इतनी सारी पतंग काटी, तो अब मैं मेरे आने से ना इन लोगों को थोड़ा सा अच्छा लग रहा है कि चलो पूजा ही पूजा ने हमारी पतंग उड़ा के हमें दे दी।
पसीने पसीने हो गए।
चलिए दोस्तों अब चलते हैं नीचे, अब बनाती हूँ खाना, काफ़ी टाइम हो गया है। और देखिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ दही भल्ले। आज मैं जो तरीका आपको बताऊंगी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मतलब एक सीक्रेट है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया मूंग की दाल, इसके अंदर कोई दाल मिक्स नहीं है, सिर्फ ये मूंग की दाल है। इसको मैंने पानी में भिगो के रखा ओवरनाइट के लिए, पानी निकाल के और इसे मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया, आप देख सकते हो। ठीक है, ग्राइंड करने के बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर डालनी है इनो। इनो आपको उसी समय डालनी है जब आप पकौड़े बनाने के लिए जाते हो। तो देखिए मैंने आधा पैकेट डाला इनो का, और ये है लेमन फ्लेवर में। तो देखिए डालने के बाद आपको इसे कर देना है अच्छे से मिक्स। तो देखिए मैंने इसे बहुत ही अच्छे से मिला दिया और इसे मिलाना बहुत ज़रूरी है। जो इनो पाउडर है ये सारे मतलब जो इस जो इसका घोल है इसमें अच्छे से मिलना चाहिए, इसलिए। तो चलिए ये अच्छे से मिल गया और अब हम बनाते हैं पकौड़े। तो देखिए यहाँ पे मैंने रख दी है कढ़ाई गर्म करने के लिए, इसमें मैंने डाला है सरसों का तेल। मेरे घर में सरसों का तेल का ही यूज होता है, मतलब मैं जो खाना बनाती हूँ ना सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। और जो तेल है गर्म हो चुका है, तो मैंने इसे हाथ से चेक कर लिया कि हाँ अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब क्या करना है आपको, एक एक पकौड़े लेके, मतलब पकौड़े नहीं, हाथ में से थोड़ा थोड़ा लेके, जैसे कि हम पकौड़े बनाते हैं उस तरीके से आपको ऑयल में डाल देना है। और यहाँ पे जो ऑयल था ना मैंने बहुत तेज़ गर्म किया है। उसके बाद अब मैंने गैस को कर दिया मीडियम फ्लेम पे, और स्लो फ्लेम पे ना रखें, मीडियम या हाई फ्लेम पे ही रखें, क्योंकि पकौड़े डालने के बाद क्या होता है ना, ये थोड़ा सा इसका जो टेम्परेचर है ठंडा हो जाता है थोड़ा सा, इसलिए। तो देखिए और फिर क्या करना है आपको, इसे पलटते हुए सेकना है अच्छे से। मैं आज आपको दो तरीके से बताऊंगी कि दोनों तरीके से आप किस तरीके से बनाएं। ये मैंने पहला स्टेप आपको बताया जिसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला, ठीक है ना, बस इनो डाल के इसे, और इसमें मैंने नमक भी नहीं डाला, कुछ भी नहीं डाला मतलब। और इस तरीके से मैंने पलटते हुए इनको अच्छे से मैं सेक लूँगी और अच्छे से फ्राई कर लूँगी। फ्राई करने के बाद इनको मैं निकाल दूँगी बाहर, और बाहर निकालने के बाद फिर मैं आपको बताऊँगी दूसरा तरीका। और आप लोग यकीन करना गाइज, इस तरीके से आप पकौड़े ज़रूर बनाना, मतलब दही भल्ले इतने ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे, अगर आपके मुंह में दांत भी नहीं है ना तो भी आपके मुंह में जाके ही ये घुल जाएंगे, इतने ज़्यादा सॉफ्ट। तो देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इनको मैंने निकाल लिया। अब मैं आपको बताती हूँ दूसरा तरीका। तो चलिए इसको निकालिए। अब है मेरे पास ये किशमिश जो मैंने इसके अंदर डाली है। आपको क्या करना है, एक या दो किशमिश लेनी है और एक पकौड़े के अंदर, और इस तरीके से देखिए जैसे मैं ले रही हूँ, और आपको इनको डाल देना है कढ़ाई के अंदर, देखिए इस तरीके से।
और इनका जो टेस्ट आता है ना, आप लोग यकीन नहीं करोगे, जब आप खाओगे ना तब आपको पता चलेगा कि सच में यार कितना अच्छा टेस्ट आता है इनका। और मतलब आपके मुंह में एक बहुत ही अच्छी मिठास आएगी किशमिश की। और आप लोग बनाओगे ना तभी आपको मालूम चलेगा। ये तो मैं तो अभी आपको बताया, लेकिन मैंने आपको दोनों ही तरीके बता दिए। आप सिंपल तरीके से भी बना सकते हो और आप इसे मतलब इसमें किशमिश डाल के भी बना सकते हो। और मैंने यहाँ पे एक पकौड़े में एक ही किशमिश ली है, आप चाहो तो ज़्यादा का भी यूज़ कर सकते हो। इसका एक अलग ही मिठास आपके मुँह में आने वाली है। और खा के देखना यार, सच में इतने ज़्यादा टेस्टी बने, बहुत ही ज़्यादा। अभी थोड़े से बचे हुए हैं, उन्हें खाएंगे कल, वो मैंने रख दिए फ्रिज के अंदर जिससे मतलब ठंडे हो जाएँ अच्छे से, तो कल खाएंगे। और जो पकौड़े ना जो बचे हुए मेरे, उनको भी मैंने पानी में डाल के रखा हुआ, लेकिन मैंने फ्रिज के अंदर रख दिया। तो देखिए ये भी मेरे बहुत ही अच्छे से सिक गए, तो इनको भी मैं निकाल लेती हूँ। तो चलिए इनको भी मैंने निकाल लिया अच्छे से। अब मेरे पकौड़े हैं सारे मैंने निकाले और आप देख सकते हो कितने अच्छे मेरे पकौड़े बने, बहुत ही अच्छे यार। देखिए है ना, एकदम मार्केट के लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है पनीर के पकौड़े के गोल गोल, कितने ज़्यादा सॉफ्ट। मैं आपको हाथ से दिखा रही हूँ उन्हें थोड़ा सा प्रेस करके कि देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने। अब देखिए आपको एक पतीले में लेना है पानी, मतलब एक बर्तन में। इसमें मैंने आधा चम्मच डाली है हींग, और जो मैंने ये पानी लिया है ना, नॉर्मल पानी लिया है, मतलब आप हल्का गुनगुना भी ले सकते हो, ना तो आपको तेज़ गर्म लेना है ना ही आपको बहुत ज़्यादा ठंडा लेना है, या तो नॉर्मल लें या फिर हल्का गुनगुना लें, एकदम हल्का गुनगुना। तो देखिए हींग को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने जितने भी मेरे पकौड़े थे सारे मैंने इसके अंदर डाल दिए। डालने के बाद इनको हमें अच्छे से मिला देना है, मतलब नीचे की साइड कर देना है, जिसमें मतलब जिस मतलब ये पकौड़े जो आप डालोगे ना ये अच्छे से पानी में डूबने चाहिए। और बीच बीच में आपको इनसे क्या करना है, हाथ से थोड़ा सा मिक्स कर देना जो अच्छे से फूल जाए। तो देखिए मैंने एक बार उन्हें एक बार और इन्हें अच्छे से मिक्स कर दिया। अब आप देख सकते हो ये है मेरी दही। तो जो ये दही है ये मेरे घर की दही है। और मुझे ये भी कमेंट्स आए थे कि दी आप बताना कि दही किस तरीके से जमाते हो, तो मैंने बता रखा है वैसे तो, लेकिन चलो एक बार और एक बार और किसी दिन बता दूंगी मैं आपको। तो देखिए दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया। दही में आपको बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, पानी डालोगे ना तो बिल्कुल भी टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और इसे आपको इतना अच्छे से फेंट लेना है कि इसकी आपको मतलब एक क्रीमी टाइप में बना देना है। यहाँ पे दो चम्मच मैंने इसके अंदर डाली है चीनी। तो चीनी डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे ना बहुत ही अच्छी एक मिठास आएगी आपके दही भल्लों में। तो देखिए है ना, हो गए ना तैयार। तो देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ सर्व करके। यहाँ पे मैंने जो पकौड़े थे ना इनको पानी इनका सारा निकाल दिया, मतलब हाथ से प्रेस करते हुए इनको मैंने डाल दिया एक बाउल के अंदर। आप जब भी इन्हें निकालें तो आपको सारा पानी प्रेस करके इनका निकाल देना। इतने ज़्यादा सॉफ्ट बने ना, बहुत ज़्यादा मुलायम, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए इसके अंदर डाल दिया, जो मैंने फेंटा हुआ दही था इसको मैंने इसके ऊपर डाल दिया इस तरीके से। डालने के बाद आप इसमें कौन कौन से मसाले डाल सकते हो, जो मैं डालती हूँ मैं आपको वो बता रही हूँ। और बहुत ही अच्छे, सच में बहुत ही अच्छे बने थे। ये मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर, आप चाहते हो तो इसमें काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे डाला सफ़ेद नमक, आप चाहते हो तो इसमें काला नमक भी डाल सकते हो या फिर दोनों डाल सकते हो। ये मैंने डाला है भुना हुआ जीरा, ये मैंने डाली है टमाटो केचप। और डालने के बाद आप इसमें चाट मसाला ज़रूर डालना। और इसको मैं रिकॉर्ड करना थोड़ा सा भूल गई थी, लेकिन मैंने बाद में डाला था। और आप देख सकते हो मेरा जो भल्ला है कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है कि मतलब क्या बताऊँ आपको, मेरा तो अभी भी खाने का मन कर रहा है। मैंने खा चुकी हूँ लेकिन उसके बाद भी मेरा मन कर रहा है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, मैं कल खाऊंगी। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना, मेरे कहने से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ही ज़्यादा अच्छे बने थे।
ये तो बता दो कैसे बने हैं।
दोस्तों आज पंद्रह अगस्त था और आज पूजा ने ये दही भल्ले बनाए हैं, बहुत बढ़िया बेहतरीन, और खाने में बड़े स्वादिष्ट है, सॉफ्ट। अब हमारी अम्मा के दांत भी दांत भी नहीं है, तो उसके बाद भी अम्मा गपा गप खाई जा रही है हमारी। <laughs>
अब मैं इस ब्लॉग का एंड करने के लिए जा रही हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है। अब मुझे डिनर तैयार करना है और उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा बनाने में, तो और ये ब्लॉग आप लोगों तक पहुँचाना भी है, तो इसलिए ओके। अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, लाइक ज़रूर करके जाना। अब आपसे मुलाकात होगी नए ब्लॉग में। Bye, take care, love you, bye.